Smart Naukri में आप सभी का स्वागत है, मैं Awnish kr. दोस्तों, एम्स ने बीएससी नर्सिंग पोस्ट बेसिक का रिजल्ट जारी कर दिया है। एम्स ने इसका एग्जाम 11 जून को कंडक्ट किया था और जस्ट एम्स ने एक मंथ में इसका रिजल्ट जारी कर दिया। यह रिजल्ट जो जारी किया गया है यह फाइनल मेरिट लिस्ट है, मतलब टोटल 42 स्टूडेंट्स को सिलेक्शन किया गया है। और आप सभी को बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिए थे वो अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जानकारी के लिए आप सभी को बता दूं कि इसमें जो CUTOFF पिछले साल से मैं कंपेयर किया, बहुत कम CUTOFF है। कारण यह है कि इस बार बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एग्जाम नहीं दिया इस सिचुएशन की वजह से, जिसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स को फायदा मिल गया है जो स्टूडेंट्स इसमें एग्जाम दिए थे। यहाँ पे देखें, एससी स्टूडेंट्स का 16 मार्क्स पे सिलेक्शन हो गया है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स यानी जनरल के लिए 42.33 मार्क्स पे सिलेक्शन हो गया है। ओपन जो हुआ फर्स्ट रैंक जिसका है उसका 80.33 मार्क्स पे ही सिलेक्शन हो गया है, जबकि 90 प्लस मार्क्स जाता है। तो फायदा कहीं ना कहीं हुआ है जो स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया है। तो फ्रेंड, मैंने इसके बारे में कई बार बताया आप सबको, आप सभी एग्जाम नहीं दिए, आपने गलती किया अगर जो स्टूडेंट इस फॉर्म को फिलअप किया था। एक बात और आप सभी को बता दूं कि यहाँ पे देखें, अभी नर्सिंग और पैरामेडिकल एम्स एग्जाम लेता है, जिसमें अभी ये बीएससी पोस्ट बेसिक नर्सिंग का एग्जाम हुआ है। अभी बीएससी ऑनर्स नर्सिंग बाकी है, पैरामेडिकल बाकी है, अभी एग्जाम नहीं हुआ है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई किया है, मैंने कई बार बताया है। तो फ्रेंड, आप सभी को बता दूं, यह एग्जाम जब होगा मैं खुद बताऊंगा, तो आप सभी एग्जाम जरूर देने जाएंगे, क्योंकि इस सिचुएशन में लगभग ज़्यादा स्टूडेंट्स यही सोचेंगे एग्जाम नहीं दे, लेकिन जो स्टूडेंट्स यह एग्जाम देगा उसको कहीं ना कहीं बेनिफिट मिलेगा CUTOFF में, क्योंकि अभी मैंने आप सभी को लिस्ट दिखाया तो लिस्ट में पिछले साल के कंपेयर में CUTOFF कम है। आप सभी अगर जो स्टूडेंट्स पिछले साल एग्जाम दिए होंगे उनको पता होगा। तो फ्रेंड, एग्जाम दें आप, एग्जाम छोड़े नहीं, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स के माइंड यही सेट है कि Medical में सिर्फ NEET एग्जाम ही देंगे, बाकी एग्जाम नहीं देंगे। लेकिन आप जो जो एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप किए हैं वो सभी एप्लीकेशन फॉर्म, अ, जो है उसका एग्जाम दें आप। और मुझे आप सभी को बस इसी बारे में बताना था कि एग्जाम दें आप, एग्जाम को छोड़े नहीं, क्योंकि CUTOFF कम जाएगा, ज़्यादातर स्टूडेंट एग्जाम नहीं देंगे तो आपको बेनिफिट इसका मिल जाएगा और यही टाइम होता है बेनिफिट लेने का। ठीक है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लेटेस्ट अपडेट्स आप सभी को मैं देता रहता हूं और किसी प्रकार का सुझाव भी देता हूं आप सभी को जो भी आता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching video.